परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं, और वे लोग रहते हैं खामोश अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रताप राजपुरोहित और आज आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि कैसे हम ऑनलाइन में बेस्ट अपना कर सकते हैं। लाखों विद्यार्थी ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, कोई किसी यूट्यूब से पढ़ सकता है, कोई अपने ऐप से पढ़ता है, लेकिन उनमें से बहुत सारे विद्यार्थी अपने मार्क्स अच्छे नहीं ला पाते हैं। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो ऑनलाइन पढ़ते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स लेके आते हैं, टॉप करते हैं, न केवल केवल स्कूल के एग्जाम में बल्कि बड़े-बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें भी टॉप करते हैं। तो ऐसे कौन से कारण है जिसकी वजह से हम ऑनलाइन पढ़ करके अच्छे मार्क्स नहीं ला पाते हैं, और टॉपर्स या अच्छे मार्क्स लाने वाले ऐसे क्या करते हैं जो ऑनलाइन पढ़ करके अच्छे मार्क्स लेके आ जाते हैं और अपना जो गोल है उसको प्राप्त करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जब भी हम ऑनलाइन पढ़ें तो किन-किन बातों का ध्यान रखें, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें डिस्ट्रैक्ट करती है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें अट्रैक्ट करती है, वो सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप लोग मुझे बताओ, आप अभी तुरंत कमेंट करके बताओ ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको डिस्ट्रैक्ट करती है। हर विद्यार्थी के शायद अलग-अलग रीजन होंगे। आपको अभी वीडियो को पॉज करके तुरंत आपको मुझे बताना है कि डिस्ट्रैक्शन का आपका रीजन क्या है, आपका ऐसा कौन सा पॉइंट है, ऐसा कौन से कारण है जो आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे प्लान करके उसको आप, जो आपका डिस्ट्रैक्शन है उसको आप कंसंट्रेशन के अंदर, एकाग्रता के अंदर बदलेंगे। तो सबसे पहले आप लिखिए कमेंट बॉक्स में कि ये ये रीजन है सर जो हमें डिस्ट्रैक्ट करते हैं। अलग-अलग स्टूडेंट के अलग-अलग हो सकते हैं। जैसे मैं बात करूं सबसे पहले क्या-क्या प्रॉब्लम आती है ऑनलाइन पढ़ने वाले विद्यार्थी को और उसका सॉल्यूशन क्या होने वाला है, सब बात करने वाले। सबसे पहले डिस्ट्रैक्शन किस किस से होता है, अलग-अलग विद्यार्थी के लिए अलग-अलग होता है। किसी विद्यार्थी के होता है सर मैं ओवर थिंकिंग करता हूँ, सोचता ही रह जाता हूँ, ध्यान मेरा अचानक से चला जाता है। कोई विद्यार्थी के किसी और अपने दोस्त का मैसेज आ गया डिस्टर्ब हो गया, कॉल आ गया डिस्टर्ब हो गया, किसी का घर में इधर उधर बैठे हैं कहीं पढ़ाई कर रहे हैं वहां डिस्टर्ब हो गया। यानी सब विद्यार्थी के अलग-अलग डिस्ट्रैक्शन के पॉइंट है। उन डिस्ट्रैक्शन के पॉइंट को कैसे ठीक किया जा सकता है, वहां पर हम अपने आप को कैसे सुधार कर सकते हैं। प्रॉब्लम आपकी क्या है, ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं तो आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं, सॉल्यूशन क्या है, उसको आपको कंसंट्रेशन करना है। कैसे कंसंट्रेशन करना है, हम उसको अपने आप को एकाग्रता कैसे ला सके, पूरा एकदम मन के साथ में कैसे जुड़ सके। सबसे पहला आपको अपना टाइम तय करना है। आपको लगता है कि जब आप स्टडी कर रहे हैं और उसी के दौरान आपके किसी दोस्त का, अपने खास अजीज का फोन या मैसेज अगर आता है और आप पढ़ाई के दौरान उसके पास चले गए कि एक बार उसको रिप्लाई कर देता हूँ, एक बार उसको कॉल कर देता हूँ, एक बार ऐसा कर लेता हूँ, तो वापस कब आएंगे इसका पता नहीं रहता है। इसलिए सबसे पहले आपको टाइम तय करना है, आपको अपने आप पर कंट्रोल करना है। क्या करना है? कंट्रोल करना है। और कंट्रोल एक दिन में नहीं आएगा, धीरे धीरे आएगा। आपको अपनी आदत में लाना पड़ेगा। आदतें शुरू में मकड़ी के जाले की तरह होती है और बाद में लोहे की जंजीरें बन जाती है। तो ये धीरे धीरे आदत में लाना होगा। एक बार आप पढ़ाई करें, उसी दौरान किसी दोस्त का फ़ोन आ गया, मैसेज आ गया, कोशिश कीजिएगा नहीं करना है, कोई बात नहीं, वापस जब फ्री होऊंगा तब कर दूंगा। अपने आप पर कंट्रोल करना है, अपने आप पर कंट्रोल करना है। और ये एकाग्रता लाने के लिए, कंट्रोल लाने के लिए आपको छोटे-छोटे टिप्स अपनाने पड़ेंगे। क्या अपनाने हैं? एक तो आपको पावर नैप लेना है। लगता है कि भाई बहुत पढ़ाई कर रहा हूं मैं, थोड़ा सा दो मिनट का एक मिनट का थोड़ा सा आंख बंद करके पावर नैप लेना है। इसके अलावा आपको थोड़ा मेडिटेशन है, योगा है, एक्सरसाइज है, उसका भी टाइम निकालना है। अपना जो आपके रूटीन है उसमें उसका टाइम आपको सेट करना है। नंबर थ्री बात, आपको क्या करना है, आपका जो जहां पर आप पढ़ते हैं वो कंफर्टेबल हो, है ना, आपका जो पढ़ने का जगह है ना वो कंफर्टेबल हो, थोड़ा सा आराम आरामदायक बैठने में हो, ये होना जरूरी है। तो जो भी डिस्ट्रैक्शन के आपके पॉइंट है, पहले तो आपको तय करना है कि कौन कौन से आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं। ये ये पॉइंट मैंने कहा कि कमेंट बॉक्स में लिख के बताना भी है आपको, और उसको हमें एकाग्रता में कैसे बदलना है उसका मैंने टिप्स आपको बताए। लेकिन एक दिन में नहीं होगा प्यारे विद्यार्थियों, फिर मैं कह देता हूं आपको उसके लिए लगातार प्रयास करना है, फिर आपकी वो आदत में ढल जाएंगे और जैसे ही अच्छी आदतें बन जाएगी ना, फिर निश्चित रूप से आपका काम होता रहेगा। दूसरा प्रॉब्लम आती है डिमोटिवेशन। विद्यार्थी शुरू शुरू में जब ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं तो बड़ा जोश होता है, मोटिवेशन होता है, ये होता है, वो होता है, लेकिन धीरे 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 जैसे जैसे आगे बढ़ता जाता है वो उसका जोश जो होता है ना वो हल्का होता जाता है। इसके कई कारण भी है। ऑनलाइन जो आपके टीचर्स आपको पढ़ाते हैं, आपको क्लास के दौरान खूब मोटिवेट करते हैं। आपने देखा होगा किसी पिक्चर्स के अंदर भी देखा होगा कि कई बार हमारे जब कहीं भी अभी कोई ऐसे कहता है, सीधा रिवॉर्ड देता है, कहता है कुछ, तो थोड़ा आपकी पीठ थपथपाता है तो कहता है भाई थोड़ा मोटिवेशन आता है, अलग से आता है। लेकिन ऑनलाइन में टीचर तो ऐसा कर नहीं सकते, आपको केवल शाब्दिक बता सकते हैं, आपको कह सकते हैं। तो लगातार मोटिवेट कैसे रहा जा सकता है, क्योंकि जो डिमोटिवेशन आ जाता है कि यार हमने शुरू शुरू में तो बहुत अच्छा किया था, हमने 10 दिन 15 दिन तक बहुत पढ़ाई की थी, लेकिन सर वो लगातार जारी नहीं रहा, ऐसा आप क्या करें, कैसे करें? तो आपको मोटिवेट, इस डिमोटिवेशन को ख़त्म करने का एक ही तरीका है, आपको मोटिवेशन चाहिए ही चाहिए। अब मोटिवेशन कैसे? मैंने तो कहा कि ऑनलाइन टीचर आपको क्लास में तो सीधा बताएगा अपने आप को कैसे मोटिवेट करोगे। आप ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं तो अपने आप को कैसे मोटिवेट करोगे, तो इसके मैं तरीके बता रहा हूं कि कैसे अपने आप को मोटिवेट करेंगे। सबसे पहली बात तो आप मेरे वीडियो देखें, <laughs> ठीक है, आप मेरे वीडियो देखेंगे और मेरे वीडियो देख करके आपको कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दूसरी बात, अपने आप को रिवॉर्ड दें, आप अपने आप को अवार्ड दें। अब आप कहोगे सर हम अपने आप को रिवॉर्ड कैसे दें, अपने आप को अवार्ड कैसे दें?
मान लो कि आपने एक घंटे की कोई क्लास ली है, लाइव क्लास ली है, रिकॉर्डेड क्लास आपने देखी है और बढ़िया एकदम पूरे मन के साथ में, शिद्दत के साथ में आपने देखी है, तो आपको उसका रिवॉर्ड क्या देना है उसका भाई जैसे ही आपने क्लास देखी, पूरा देख लिया, उसके नोट्स बना लिए, सब पढ़ लिए, सारा काम कर लिया, उसके बाद में कि भाई ये मैंने बढ़िया काम किया है, अब अपने खास दोस्त से, अपने फ्रेंड से, किसी से आप बात कर सकते हैं कि देखो, मतलब बात में आप अपने को, आपने जैसे जिसको अच्छा लगता है उससे आप बात कर सकते हैं कि भाई टेन मिनट का टाइम मैं उसका दूंगा। ये मैंने एक, एक उदाहरण दिया है, जरूरी नहीं आप अपने आप को रिवॉर्ड ये दे, दूसरा भी दे सकते हैं। आप ये काम करने के बाद में कि एक घंटे की क्लास दी या दो घंटे की मैंने क्लास दी, बढ़िया से देखी, उसके बाद दूसरा काम क्या कर सकते हैं आप, अपने आप को एक और रिवॉर्ड दे सकते हैं। वो क्या दे सकते हैं, मेरा मन पसंदीदा, मन पसंदीदा जो फिल्म है उसको देखिए, दस मिनट बीस मिनट या आधा घंटा उसको देखिए, ऐसा नहीं पूरा एक घंटे का देखिए, पूरा तीन घंटे का देखिए, उसको इतना ही देखिए। या इसके अलावा मनपसंद कोई गेम खेले आप, है ना, फैमिली में किसी कोई मेंबर है कि भाई जिसको मैं जिससे बात करना, टाइम स्पेंड करना, उससे आप बात करें। कोई घर में आपका छोटा बच्चा तो उसके साथ में खेले, बच्चे के साथ बच्चा बन जाए, बड़ा मजा आएगा। तो यानी अपने आप को रिवॉर्ड देना, और रिवॉर्ड कैसे देने हैं, जो आपको मोटिवेट करे। उसके बाद जैसे ही आप रिवॉर्ड दो, फिर आपको अपने स्टडी में लग जाना, लग जाना है। तो आप खुद अपने आप को रिवॉर्ड दोगे तो आप उसमें एनर्जेटिक फील करेंगे, पॉजिटिव फील करेंगे कि भाई मैंने ये क्लास ली थी, उसके बदले में अपने आप को मैंने ये रिवॉर्ड दिया है। तो ऐसा करके देखिएगा, बड़ा अच्छा लगेगा। और जो जो ऐसा विद्यार्थी करे वो वीडियो देखने के बाद में कमेंट में जरूर मुझे बताना कि सर मैंने भी ऐसा किया था, बड़ा मोटिवेशन मुझे मिला था। नंबर तीसरी बात आती है सोशल मीडिया। अरे भाई साहब, आप सर कह रहे हैं, सारी बातें बता रहे हैं, लेकिन हम सारी चीज़ें यूज कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट मैंने देखे हैं, वो क्या कहते हैं, सर आज मैं इतना मोटिवेट हो गया, इतने मैंने वीडियो देखे थे, मोटिवेशन के देखे थे, मैंने जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं था ना उसको डीएक्टिवेट कर दिया है। मैं किसी पे भी नहीं हूँ, मैं इंस्टा पे नहीं हूँ, स्नैप पे भी नहीं हूँ, किसी पे भी नहीं हूँ, फेसबुक पे, सब डीएक्टिवेट कर दिया। कितने दिन, कितने दिन, दो दिन, पाँच दिन, दस दिन, हम ऐसा नहीं कर सकते, बच नहीं सकते। देखो जो जो हमारे पास सोसाइटी में है, जो जो हमारे साथ टेक्नोलॉजी साथ में है, उनको उनके साथ में हमें रहना पड़ेगा। अब हमें उनके साथ तो रहना पड़ेगा, लेकिन हम उनका जो साइड इफेक्ट, मतलब जिसका, जिसकी वजह से हमारा टाइम ज़्यादा स्पेंड हो रहा है, उससे बच कह सकते हैं, उसका सॉल्यूशन निकालना है। सोशल मीडिया से आपको जुड़ा रहना पड़ेगा, व्हाट्सअप से, फेसबुक, इंस्टा, जो चीज़ें हैं वहाँ कहीं ना कहीं चीज़ें हैं, आप भी पढ़ते हैं तो आपके पास मैसेज आते हैं, कुछ काम की भी चीज़ें होती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, एजुकेशनल जो चीज़ें होती हैं उनको देखने के लिए अब आपको जुड़ा रहना पड़ेगा। तो आप उनसे कैसे आप अपने आप को मैनेज कर सकते हैं? तो सोशल मीडिया से आप ऐसा नहीं कर सकते दो दिन पाँच दिन आप कर लोगे एकदम होकर के, लेकिन आपको अपना टाइम तय करना पड़ेगा, यानी आपको डिसिप्लिन होना पड़ेगा। उनमें क्या करना पड़ेगा, डिसिप्लिन होने पड़ेगा। डिसिप्लिन के लिए क्या करोगे, आपको नियम बनाने पड़ेंगे और नियम कठोरता से नियमों का पालन करना पड़ेगा। नियम कौन से बनाएंगे कि भाई जब मैं ये, ये पढ़ाई कर रहा हूंगा तब तक मैं इन चीज़ों को देखूंगा ही नहीं।
ये मेरा टाइम स्लॉट है। आप अपने आप पर कंट्रोल धीरे धीरे आपको करना ही पड़ेगा। एक साथ में सब नहीं होगा, एक साथ में नहीं छूटेगा। मैं फिर कह देता हूँ, कोई कोशिश भी कर लेना, एक साथ में सारा नहीं छूटेगा। धीरे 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 मैं आपको कहूँ कि आज आप महीने भर का खाना एक साथ में खा लीजिए, महीने भर की एक्सरसाइज एक साथ में कर लीजिए, हो सकता है क्या? संभव है क्या? नहीं है। प्रायोरिटी देनी है आपको, आपको कैटेगरी बनानी है कि मेरे प्राइमरी काम कौन कौन से, सबसे पहला काम कौन सा है, सेकेंडरी कौन सा और थर्ड कौन सा, ये प्रायोरिटी देनी है आपको। तीन कैटेगरी में डिवाइड करना है आपके टाइम को। डिसिप्लिन तभी तो हो पाएगा। फर्स्ट प्रायोरिटी किसको देनी है, जो आप कर रहे हैं, जो गोल है उसके लिए। सेकंड प्रायोरिटी उसके बाद में दूसरे, और थर्ड प्रायोरिटी उसके बाद का जो समय है उसको देना है। तो प्रायोरिटी के हिसाब से आप अपने काम को डिवाइड करना है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड। छोटे छोटे बच्चों को आपने देखा होगा, छोटे छोटे बच्चों को जिनको शुरू में कुछ लिखना नहीं आता है तो उनकी क्लास की जो मैम है वो क्या करती है भाई, उनको सीधी लाइनें सिखाती है। क्या कराती है ऐसे ना, स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, है ना, इस तरह की। उसके बाद में वो शब्द बनाना सीखते हैं, सीधे थोड़ी सीख जाते हैं, धीरे धीरे तो सीखते हैं, उसके बाद में वो सीखता है। तो आपको भी धीरे धीरे अप्लीमेंट करना, अपने आप पर सारी चीज़ें नहीं है, नियम बना लीजिए, लेकिन उन नियमों में ऐसा रखिए कि भाई आज मैं इतना करूंगा, आधा घंटा, 35 मिनट, 40 मिनट, इसको इस तरह से बढ़ाना है, थोड़ा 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 करना है। तो प्रायोरिटीज तय करनी है आपको कि मेरी प्रायोरिटी कौन कौन सी है, फर्स्ट प्रायोरिटी के काम कौन से है, सेकंड के कौन से, थर्ड के कौन से। आप देखना, आप ज़्यादातर समय जो थर्ड प्रायोरिटी वाले काम है उसमें स्पेंड कर रहे हैं। जैसे ही आप बनाए ना प्रायोरिटी काम तो लगेगा यार टाइम तो बहुत है, ये टाइम तो मैं जहाँ जाया कर रहा था वो बच जाएगा आराम से। अगला हमारा पॉइंट आता है आर डब्ल्यू। आर डब्ल्यू, आप केवल रीडिंग कर रहे हैं, राइटिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं। किसी ने पूछा स्टूडेंट से मैंने कि भाई क्या कर रहे हो, सर मैं सारी क्लास लेता हूँ, एक भी क्लास नहीं छोड़ता हूँ, लाइव हो तो लाइव देखता हूँ, रिकॉर्डेड है रिकॉर्डेड देता हूँ, और उसके बाद मैं उसके नोट्स बनाता हूँ, सारा काम करता हूँ। लेकिन सबसे बड़ी गलती जो कर रहा है वो विद्यार्थी को किसी को भी नहीं करनी है। अगर हम केवल रीडिंग और राइटिंग कर रहे हैं तो हम उन स्टूडेंट के अंदर है, ऑनलाइन में पढ़ तो बहुत कुछ रहे हैं लेकिन हमारा रिजल्ट उतना नहीं आ रहा है। और जो टॉप करने वाले विद्यार्थी है वो एक और काम करते हैं, बस वो आपको भी करना है। क्या करना है? आर डब्ल्यू आर, ये तीन काम आपको करने हैं। रीडिंग राइटिंग के साथ में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है रिवीजन, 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 रिवीजन। आपको अपने रिवीजन का टाइम मैनेज करना है। आपको तय करना है कि मैंने जो रीडिंग राइटिंग किया उसको रिवाइज कब करूंगा। अगर रिवाइज नहीं करोगे तो चाहे कितना ही पढ़ लो, आप एग्जाम में कैसे अपने आप को प्रेजेंट करोगे। जितनी दफ़ा रिवाइज करोगे ना उतना आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होगी, चाहे वो स्पीच की हो, चाहे आपकी वो रीडिंग की हो, चाहे एग्जाम में प्रेजेंटेशन की हो, उतनी बढ़िया होगी। आप जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे उतना बेहतर होगा। तो आप तय करें कि जो आपने छः दिन में पढ़ा है, संडे को उसका रिवाइज कैसे करें या पर डे का रिवाइज कैसे करें, अपना टाइम सेट करें कि ये मेरा जो टाइम है ना वो रिवीजन का टाइम है। रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर रिवीजन, रिवीजन को आप अवॉइड नहीं करोगे तो आप भी ऑनलाइन पढ़ने वाले उन स्टूडेंट की कैटेगरी में चले जाओगे जो टॉपर बनने वाले हैं, उनमें आप चले जाओगे। तो ये खास आपको ध्यान रखना है। अगला और लास्ट आपका पॉइंट जो है कि भाई सर हम ऑनलाइन पढ़ रहे हैं लेकिन हमारा कोई गोल ही नहीं है। हमारे पेरेंट्स ने कह दिया कि भाई यहाँ पे पढ़ाई करनी है, हमारे दोस्त ने कह दिया, हमारे फ्रेंड ने कह दिया, किसी अच्छे हमारे जो, आ, बड़े भाई बहन ने उन्होंने सजेस्ट कर दिया कि हम पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन हमारा तो खुद का कोई गोल ही नहीं है। जब तक आपका खुद का कोई गोल नहीं होगा, जब तक आपका लक्ष्य नहीं होगा, तब तक आपको मोटिवेशन आएगा ही नहीं, आपकी समस्या का समाधान होगा ही नहीं। आपको लक्ष्य खुद को तय करना है, क्योंकि किसी ने कहा ना कि जो लक्ष्य निर्धारित नहीं करते वो यूं ही रह जाते हैं जैसे बिना टहनी के पत्ते पानी में बह जाते हैं। इसलिए आपको लक्ष्य तय करना है। लक्ष्य, इसके लिए क्या करना है, आपको सेट योर गोल, आपको अपना गोल सेट करना है। गोल क्या सेट करना है, आप स्कूल के विद्यार्थी है तो आपका लक्ष्य क्या होना चाहिए, मुझे कितने परसेंटेज लेकर के आने हैं, किस किस सब्जेक्ट में क्या क्या नॉलेज लेना है, क्या क्या बारीकी से सीखना है, उसके लिए आपको अपना गोल सेट करना है। गोल सेट करके भूलना नहीं है, आपके मोबाइल पे, लैपटॉप पे, पीसी पर आपको उस गोल को वॉलपेपर बना लेना है और उसको देखना है। सुबह शाम आपकी आंखों में, नज़रों में आना चाहिए। जहां स्टडी करते हैं आप उसके आगे पेपर चिपका के रख लीजिएगा कि मुझे इतने परसेंटेज लाने हैं, मुझे ये करना है। आप अभी जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में अभी लिख के मुझे बताओ कि आपका गोल क्या है, कितना परसेंटेज लेके आएंगे, क्या क्या आप सीखने वाले हैं, और उसका स्क्रीनशॉट लेकर रखिएगा। आपके रिजल्ट के बाद में देखिएगा, उससे ज़्यादा आपके आने चाहिए, कम नहीं आने चाहिए, तो, तो आप उस पर काम कर रहे हैं, नहीं तो आप नहीं कर रहे हैं। आप अपना वॉलपेपर लगा लीजिए, तय कर लीजिए कि मुझे ये करना है। अगर इस तरह से आप प्लान करके करेंगे तो निश्चित रूप से आप ऑनलाइन पढ़ करके उन स्टूडेंट, उन स्टूडेंट की कैटेगरी में आ जाएंगे जो टॉपर्स बनते हैं। और ये अगर आप फॉलो नहीं करते हैं तो आप ऑनलाइन पढ़ाई तो कर रहे हैं लेकिन उतना नहीं कर पाएंगे, उतना मार्क्स नहीं ला पाएंगे जो बाकी स्टूडेंट कर जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको पूरी कहानी समझ में आ गई होगी कि हम ऑनलाइन पढ़ करके भी टॉपर्स कैसे बन सकते हैं। आपके अपने डिस्ट्रैक्शन को आपको कंसंट्रेशन में कन्वर्ट करना है, डिमोटिवेशन की जो चीज़ें उनको मोटिवेशन में कन्वर्ट करना है, सोशल मीडिया का टाइम मैनेजमेंट करना है, डिसिप्लिन तय करना है, आर डब्ल्यू के साथ में आर डब्ल्यू आर करना। आपको अगर गोल नहीं तय किया है तो आपको अपना सेट योर गोल करना है। निश्चित रूप से सफलता आपके कदम चूमेगी। ये पूरा वीडियो देखने के लिए और इस चैनल से जुड़ने के लिए आप सभी का तहे दिल से आभार। Thank you so much.